हिंदू समाज को संगठित होना है, कर्तुम अकर्तुम अन्यथा कर्तुम बल की उपासना करनी है। हिंदू समाज है, जब वो ऐसा बल प्राप्त करता है तो वो कभी भी दानव नहीं बनता, क्योंकि उसको बल के साथ शील की उपासना विरासत में मिली है और उसको बताया गया है कि अच्छे लोग बल का उपयोग दुर्बलों की रक्षा के लिए करते हैं, अपना डंडा सब जगह घुमाने के लिए नहीं करते। हम बहुत से देशों में गए थे, हमने बहुत से देशों में प्रभुता का कालखंड देखा है, अपनी प्रभुता का, लेकिन हमने किसी के राज्य को हथियाया नहीं, हमने किसी का रूप बदल नहीं दिया, पूजा बदल नहीं दी, हमने किसी पर कोई अनुपकार नहीं किया है। हमने सबको ज्ञान दिया, सभ्यता दी, संस्कृति दी, जैसे थे उससे अच्छा बनाया। आज भी उसकी याद है दुनिया के देशों में सभी। यह हमारा चरित्र है। इसलिए हम जब ऐसे बनेंगे, बलवान बनेंगे, महाशक्ति बनेंगे, आर्थिक और सामरिक रूप से हिंदू समाज ऐसा बनेगा, तो हिंदू समाज क्या करेगा? दुनिया को सुखी करेगा, और क्या करेगा? हमने ऐसा ही किया है, क्योंकि हमको किसी को जीतना नहीं है। अटल जी की कविता में पंक्ति है, भूभाग नहीं शत शत मानव के हृदय जीतने का निश्चय। तो इस इतिहास को पढ़ना, ठीक से देखना, समझना, यह समझना कि अत्याचार के आगे बल ही उसको रोकने का काम करता है। अत्याचार के आगे दुर्बल सत्य, दुर्बल अहिंसा टिक नहीं सकती। अहिंसा दुर्बलों का काम भी नहीं। गांधी जी भी कहते थे कि अहिंसा समर्थ लोगों का काम है। हमने उनका अहिंसा काम है ये सीखा, वो समर्थ लोगों का है ये हम भूल गए।